नमस्कार दोस्तों, Winners Education Point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपसे कुछ कंप्यूटर के महत्वपूर्ण टॉप 25 क्वेश्चंस पर चर्चा करेंगे। टॉप 25 क्वेश्चंस कंप्यूटर के और आईटी के, जो कि नए सिलेबस 2020 के अकॉर्डिंग इम्पोर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले है स्कैनर क्या स्कैन करता है, जिसमें आपके पास ऑप्शन है पिक्चर को स्कैन करता है या टेक्स्ट को स्कैन करता है, और तीसरा जो आपके पास ऑप्शन है वह है पिक्चर व टेक्स्ट दोनों को स्कैन करता है। तो दोस्तों और चौथा आपके पास ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर है पिक्चर और टेक्स्ट दोनों को, पिक्चर और टेक्स्ट दोनों को ही स्कैनर स्कैन करता है। नेक्स्ट है कंप्यूटर पर गेम खेलना कौन सा जो सॉफ्टवेयर है वह आसान, कौन सा आसान बनाता है। तो कंप्यूटर पर गेम खेलना, खेलने के लिए कौन सा उपकरण लाभदायक रहता है। आपके पास ऑप्शन है माउस, जॉयस्टिक, कीबोर्ड और पेन ड्राइव। तो दोस्तों यह है जॉयस्टिक। कंप्यूटर पर गेम खेलने के लिए जो प्रमुख उपकरण है वो है जॉयस्टिक। नेक्स्ट है जब आप पीसी पर किसी डॉक्यूमेंट में कार्य करते हैं तो डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहाँ स्टोर होता है। पीसी का मतलब होता है पर्सनल कंप्यूटर। जब आप पर्सनल कंप्यूटर पर किसी डॉक्यूमेंट में कार्य करते हैं तो वह डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से कहाँ स्टोर हो जाता है। आपके पास ऑप्शन है रैम। रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये भी आ सकता है आपके एग्जाम में कि रैम का फुल फॉर्म क्या है। फिर आपके पास है रोम। रोम का फुल फॉर्म है रीड ओनली मेमोरी। थर्ड आपके पास ऑप्शन है फ्लैश मेमोरी और फोर्थ आपके पास ऑप्शन है सी डी रोम। तो इसका आंसर होगा दोस्तों रैम। जब आप कंप्यूटर में अस्थायी रूप से काम करते हैं तो वह आपका डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से रैम में जमा हो जाता है। नेक्स्ट है control plus shift plus alt को क्या कहते हैं, इन कुंजियों को क्या नाम दिया गया है। तो control plus shift plus alt को कहा जाता है। आपके पास ऑप्शन है मॉडिफायर की, की का अर्थ होता है कुंजी, फंक्शन की, अल्फा न्यूमेरिक की। अल्फा न्यूमेरिक का अर्थ होता है दोस्तों, अल्फा मतलब शब्द और न्यूमेरिक का अर्थ होता है एक दो तीन वर्ड। अल्फा मतलब जैसे कि ए बी सी या फिर जो एट द रेट का चिन्ह है, डॉलर का चिन्ह है, ऐसे अल्फा। और न्यूमेरिक का अर्थ होता है एक दो तीन चार शब्द। तो ये अल्फा न्यूमेरिक की और फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है किसी उत्पाद पर प्रिंटेड लाइनों को के पैटर्न को क्या कहते हैं। किसी उत्पाद पर जैसे आप कभी जब भी कोई सामान परचेस करते हैं तो उसमें आप प्रिंटेड लाइनें आपको दिखती हैं, कई सारी पंद्रह से बीस लाइनें रहती हैं लगभग। तो उन लाइनों को क्या कहा जाता है। आपके पास ऑप्शन है O M R, bar code, O C R और स्कैनर। ओ एम आर दोस्तों होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर। मैं आपके इनके साथ साथ इनके फुल फॉर्म भी बताती जा रही हूँ ताकि आपकी डबल से तैयारी हो जाए। ओ एम आर का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर।
जो आपकी जब भी आप MPPSC का एग्ज़ाम देंगे तो जो आपको कॉपी मिलती है वह OMR सिद्धांत पर ही काम करती है। नेक्स्ट है बारकोड, थर्ड है OCR और फोर्थ है स्कैनर। तो इसका आंसर है दोस्तों जो प्रिंटेड लाइनें हैं उनके पैटर्न को बोलती हैं बारकोड। नेक्स्ट है किसी विशिष्ट कार्य को करने के लिए कौन सा बटन किसी दूसरे बटन के साथ कॉम्बिनेशन में प्रयोग होता है। जब भी कंप्यूटर में हम कोई विशिष्ट कार्य करते हैं तो कौन सा बटन किसी दूसरे बटन के साथ कॉम्बिनेशन में प्रयोग होता है। आपके पास ऑप्शन है फंक्शन, स्पेस बार, एरो की या फिर कंट्रोल। तो इसका आंसर है कंट्रोल। आपको जब भी जैसे कोई भी चीज़ अंडू करनी हो तो आप कंट्रोल जेड दबाते हैं, कंट्रोल वाई दबाते हैं। तो इस प्रकार से यह जो है कंट्रोल का बटन इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है कर्सर मूवमेंट बटन में एंड का उपयोग किस लिए होता है। कर्सर मूवमेंट बटन में एंड का उपयोग किस लिए होता है। आपके पास ऑप्शन है कार्यक्रम का अंत करने के लिए, कर्सर का कार्य समाप्त करने के लिए, कर्सर को लाइन या पेज के अंत में ले जाने के लिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यह है कर्सर कर्सर को लाइन या पेज के अंत तक ले जाने के लिए कर्सर मूवमेंट बटन में एंड का उपयोग होता है। किस लिए होता है? कर्सर को लाइन या पेज के अंत में ले जाने के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ है विश्व का द्रुततम कंप्यूटर, द्रुततम मतलब होता है सबसे तेज, द्रुततम कंप्यूटर निष्पादित कर पाया है। निष्पादित कर पाया है मतलब कौन से स्तर की गणनाएं जो है कंप्यूटर निष्पादित कर पाया है। इसके पास आपके पास ऑप्शन है टेन टू पावर सिक्स संक्रियाएं प्रति सेकंड, मतलब इतनी जो है संक्रियाएं, टेन टू पावर सिक्स का मतलब इतना होता है दोस्तों टेन टू पावर सिक्स, और टेन टू पावर फाइव जो है इतनी संक्रियाएं, या फिर टेन टू पावर ट्वेल्व संक्रियाएं प्रति सेकंड, या फिर टेन टू पावर फिफ्टीन संक्रियाएं प्रति सेकंड। तो यह कितनी संक्रियाएं निष्पादित कर पाया है अभी तक? यह कर पाया है ten to power twelve second प्रति सेकंड। नेक्स्ट है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? परमपदम, फ्लोर सर्वर, चिप्स या फिर अनुपम। यह है अनुपम। क्या नाम है दोस्तों इसका? इसका नाम है अनुपम। नेक्स्ट है डिजिटल कंप्यूटरों के विकास में सर्वाधिक योगदान किस देश का है? अर्थात कौन से देश ने डिजिटल कंप्यूटरों के विकास में सबसे ज़्यादा योगदान दिया है? इसका है रूस, ब्रिटेन, यूएसए या फिर जापान। यह है दोस्तों यूएसए। यूएसए। दोस्तों कंप्यूटर के क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत इजी तरीके से और बहुत ही डिस्क्रिप्टिव वे में समझाने का यह प्रयास किया जा रहा है। अगर आप चैनल पर नए हों तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए ऐसे ही बहुत अच्छे अच्छे बुक्स बुक जो हैं ला सकें।
तो दोस्तों डिजिटल कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान जो है वह यूएसए का है। फिर है आईबीएम का पूरा नाम क्या है? आईबीएम का पूरा नाम क्या है? Indian business machine, international business machine, Italian business machine या इंटीग्रल बिजनेस मशीन। देखिए क्या है Indian business machine, international business machine, Italian business machine या इंटीग्रल बिजनेस मशीन। तो दोस्तों यह है international business machine, international business machine है आईबीएम का पूरा नाम। इम्पोर्टेंट है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। नेक्स्ट है कंप्यूटर के जनक कौन है? कंप्यूटर के जनक कौन है? आपके पास दिए गए जो ऑप्शन है वह हैं चार्ल्स बेबेज, होलरिप, लेबनिज या फिर ब्लेज पास्कल। तो यह है दोस्तों चार्ल्स बेबेज। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक भी कहा जाता है। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट है टास्क बार। कंप्यूटर में टास्क बार कहाँ होती है? कंप्यूटर में टास्क बार कहाँ होती है? आपके पास ऑप्शन ए स्टार्ट मेन्यू पर, मतलब जहाँ स्टार्ट का बटन दिया रहता है वहाँ, या फिर स्क्रीन के बॉटम पर, या फिर तीसरा है क्विक लॉन्च टूल बार पर, या फिर चौथा है स्क्रीन के टॉप पर। क्या लिखा है? क्विक लॉन्च टूल बार पर या फिर स्क्रीन के टॉप पर। तो दोस्तों यह होती है स्क्रीन के बॉटम पर। जब भी आप कोई टास्क परफॉर्म करते हैं तो आपके कंप्यूटर की सबसे नीचे की स्क्रीन पर लिखा रहता है, तो ये जो टास्क बार है वह स्क्रीन के बॉटम पर होती है। नेक्स्ट है ए आई। ए आई से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें कवर किए गए हैं दोस्तों, जो आपको अन्य कहीं नहीं मिलेंगे। तो ए आई जो है artificial intelligence के मुख्य लक्ष्य क्या हैं? artificial intelligence के मुख्य लक्ष्य हैं आपके पास ऑप्शन है विशेषज्ञ सिस्टम बनाने में। artificial intelligence ही दोस्तों, जैसे कि आप अभी जो है रोबोटिक्स भी artificial intelligence में आता है, जैसे रोबोटिक्स सोफिया, आप लोग जो है गूगल जो अमेजन की अलेक्सा का यूज़ करते होंगे। अगर आपने अलेक्सा नहीं देखा है तो आप सर्च कर सकते हैं अलेक्सा क्या है। तो ऐसी चीज़ें जो हैं वह दोस्तों आपके artificial intelligence पर काम करती हैं। तो artificial intelligence के मुख्य लक्ष्य क्या है? विशेषज्ञ सिस्टम बनाने में व मशीनों में मानव इंटेलिजेंस को लागू करने में, मशीनों में मानव इंटेलिजेंस को लागू करने में। तो तो दोस्तों ये, और इसके बाद आपके पास जो थर्ड ऑप्शन है वह है, थर्ड आपके पास ऑप्शन है ए और बी दोनों, और नेक्स्ट है लास्ट है इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है तो इसका आंसर है दोस्तों ए और बी दोनों। एआई का जो मुख्य लक्ष्य है वह विशेषज्ञ सिस्टम बनाने में भी होता है और मशीनों में मानव इंटेलिजेंस को लागू करने के लिए भी होता है।
नेक्स्ट है, निम्न निम्न में से कौन सा artificial intelligence का प्रकार नहीं है? निम्न में से कौन एआई का प्रकार नहीं है? प्रतिक्रियाशील मशीनें, असीमित स्मृति, ब्रेन थ्योरी और स्वजागरूकता। दोस्तों असीमित स्मृति इसका आंसर है। इसका आंसर असीमित स्मृति इसलिए है क्योंकि जो इसकी स्मृति होती है वह सीमित होती है, सीमित होती है। और यहाँ पर बताया है असीमित स्मृति, तो इसकी जो स्मृति है वह है सीमित। प्रतिक्रियाशील मशीनें, ब्रेन थ्योरी, स्वजागरूकता और इसकी जो मशीनें हैं वह है इसकी जो सीमित स्मृति होती है। नेक्स्ट है, एआई के क्या क्या अनुप्रयोग हैं, अर्थात artificial intelligence का प्रयोग कहाँ कहाँ और किन किन क्षेत्रों में किया जा सकता है। Option A gaming, option B expert system, option C vision system, option D उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका आंसर उपरोक्त सभी। एआई का यूज़ गेमिंग में भी होता है, एक्सपर्ट सिस्टम में भी होता है, विजन सिस्टम में भी होता है। नेक्स्ट, किस विश्वविद्यालय ने एआई प्रोग्राम का पहला डिमॉन्स्ट्रेशन किया? किस विश्वविद्यालय ने एआई artificial intelligence प्रोग्राम का पहला डिमॉन्स्ट्रेशन किया है? मतलब किस किस विश्वविद्यालय ने सबसे पहले artificial intelligence प्रोग्राम का दिखाया है? तो यह आपके पास ऑप्शन है कार्नेगी मेलन विश्वविद्यालय, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी। इसका आंसर है दोस्तों कार्नेगी मेलन कार्नेगी मेलन विश्वविद्यालय ने सर्वप्रथम जो है artificial intelligence का पहला जो है एआई प्रोग्राम का डिमॉन्स्ट्रेशन किया है। नेक्स्ट है artificial intelligence क्या है? artificial intelligence क्या है? अपनी बुद्धिमत्ता के कंप्यूटर, अपनी खुद की बुद्धिमत्ता के साथ प्रोग्रामिंग करना, मशीनों को बुद्धिमान बनाना और गेमिंग में। तो artificial intelligence का दोस्तों जो है वह मशीनों को बुद्धिमान बनाना, मशीनों में जो है निर्णयन की क्षमता का विकास करना, आ, मतलब ताकि मशीनें खुद ही निर्णय ले सकें और मशीनों को बुद्धिमान बनाकर इंसान के उपयोग में लाना। तो ये है ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर। एआई का जो यूज़ है वह है मशीनों को बुद्धिमान बनाना। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन विशेषज्ञ प्रणाली के घटक हैं? विशेषज्ञ प्रणाली मतलब एआई जो है इस artificial intelligence के विशेषज्ञ प्रणाली के घटक हैं। तो हैं infection infection engine, knowledge base, user interface. तो दोस्तों यह हैं सभी उपरोक्त सभी एआई इंटेलिजेंसी artificial intelligence विशेषज्ञ प्रणाली के घटक हैं। नेक्स्ट है artificial intelligence में समस्या को हल करने के लिए निर्णय या स्मारक भाग का वर्णन करने के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है? एआई में समस्या को हल करने के लिए निर्णय या स्मारक भाग का वर्णन करने के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है? आपके पास ऑप्शन है हेयूरिस्टिक, हेयूरिस्टिक, सेकंड आपके पास शब्द है क्रिटिकल, थर्ड आपके पास है मूल्य आधारित और फोर्थ है विश्लेषणात्मक।
तो इसका आंसर है दोस्तों हेयूरिस्टिक, हेयूरिस्टिक। नेक्स्ट है एआई तकनीक जो कंप्यूटर को वस्तुओं और घटनाओं के बीच संबंध और संबंधों को समझने की अनुमति देती है। artificial intelligence जो कंप्यूटर को वस्तुओं और घटनाओं के बीच संबंध और संबंधों को समझने की अनुमति देती है, तो उसको क्या कहते हैं? आपके पास ऑप्शन है हेयूरिस्टिक प्रोसेसिंग, संज्ञानात्मक विज्ञान, थर्ड है सापेक्षिक प्रतीकवाद और चौथा है पैटर्न मिलान। तो इसे कहते हैं दोस्तों पैटर्न मिलान, जिसमें कंप्यूटर को वस्तुओं और घटनाओं के बीच संबंध और संबंधों को समझने की अनुमति देती है, तो यह है पैटर्न मिलान। नेक्स्ट है जो मानव बुद्धि के यांत्रिकी की जांच करता है, जो मानव बुद्धि के यांत्रिकी की जांच करता है वह क्षेत्र है ए इतिहास, बी संज्ञानात्मक विज्ञान, सी मनोविज्ञान और डी समाजशास्त्र। तो जो मानव बुद्धि के यांत्रिकी की जांच करता है वह क्षेत्र को संज्ञानात्मक विज्ञान कहते हैं, संज्ञानात्मक विज्ञान आएगा। नेक्स्ट है निम्न में से एआई के इतिहास में कौन सी एक महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है? एआई मतलब artificial intelligence के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनचास डोनाल्ड ओ व्यवहार संस्था का निर्माण, 1950 में कंप्यूटिंग मशीनरी एवं इंटेलिजेंस का की स्थापना, या फिर 1956 में डार्टमाउथ विश्वविद्यालय सम्मेलन जॉन मैकार्थी द्वारा आयोजित, और ऑप्शन डी 1961 में कंप्यूटर और कंप्यूटर साइंस का विकास। तो दोस्तों जो है artificial intelligence के इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है 1956 के डार्टमाउथ विश्वविद्यालय सम्मेलन जॉन मैकार्थी द्वारा आयोजित। नेक्स्ट है कौन से नोबेल पुरस्कार विजेता एआई से जुड़े हैं? एआई से जुड़े हैं कौन से नोबेल पुरस्कार विजेता? तो आपको इसमें भी उन व्यक्तियों के नाम याद रखने हैं जो artificial intelligence के क्षेत्र में एआई से जुड़े हैं। आपके पास ऑप्शन है Herbert A Simon, Howard A Kahn, Charles Babbage और एलन ट्यूरिंग। तो दोस्तों इसका आंसर है Herbert A Simon. Herbert A Simon ऐसे नोबेल पुरस्कार विजेता हैं जो एआई से जुड़े हैं। नेक्स्ट है एक तस्वीर के अंदर जानकारी छिपाने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? एक तस्वीर के अंदर जानकारी छिपाने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? Option A rootkits, option A rootkits, option B bit mapping, option C steganography, steganography और ऑप्शन डी छवि प्रतिपादन। क्या है? देखिए एक तस्वीर के अंदर जानकारी छुपाने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? Option A rootkits, option B bit mapping, option C steganography और ऑप्शन डी छवि प्रतिपादन। तो दोस्तों इसका आंसर है स्टेगनोग्राफी। तस्वीर के अंदर जानकारी छुपाने के लिए इस तकनीक का उपयोग किया जाता है। दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। इसी प्रकार के अन्य वीडियो के देखने के लिए आप प्लेलिस्ट पर भी जा सकते हैं जहां आपको MPPSC prelims से जुड़े हुए सारे वीडियोस मिल जाएंगे, मुख्य परीक्षा से जुड़े हुए सारे वीडियो मिल जाएंगे और आप कमेंट के जरिए बता सकते हैं कि क्या आपको ये सीरीज पसंद आ रही है। इस वीडियो का टारगेट है दोस्तों 500 लाइक और 5000 व्यूज़। आपको इस वीडियो को करना इतना है, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसको अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि यह वीडियो वायरल हो और हम ऐसे ही महत्वपूर्ण कंटेंट आपके लिए उपलब्ध कराते रहें। Thank you for watching friends.